पूरे देश में स्वच्छता को लेकर जागरूकता फैलाई जा रही है, लेकिन इस अभियान को शायद कुही की ग्राम पंचायत भूल गई। इस कुही नगर पंचायत को स्वच्छ भारत अभियान के तहत पुरस्कार भी प्राप्त हुआ है, लेकिन अब इसकी स्थिति उसके विरोध कुछ अलग ही दिखाई दे रही है।
गत कुछ माह से यहां पर खुले में कचरा पेटी में कचरा 2-3 महीने से निकाल कर साफ नहीं किया गया है। उस पेटी में कचरा का ढेर लगा हुआ है। इसकी वजह से परिसर के लोगों को काफी परेशानी हो रही है। इस संदर्भ में स्थानीय लोगों ने भी नगर पंचायत को लिखित निवेदन करने के बावजूद इस कचरा पेटी में जमा पड़ा कचरे के ढेर को नहीं हटाया गया है, जिससे नगर पंचायत के कामकाज पर सवाल उठ रहे हैं। तहसील शहर के वार्ड नंबर 15 में एक मकान के बगल में और डॉक्टर राठी दवाखाने के भारी मात्रा में कचरे का डंप रखा है। इस कचरे के कारण परिसर में मच्छरों का प्रकोप भी बढ़ गया है। कुही शहर में पिछले 2 महीने में कई लोग डेंगू से संक्रमित भी हो चुके हैं और डेंगू के मरीज भी सामने आ चुके हैं। हालांकि नगर पंचायत अभी भी मामले को लेकर लापरवाही बरत रही है। कुही तहसील को स्वच्छता पुरस्कार से सम्मानित किया जा चुका है, लेकिन पिछले कुछ माह से कुही तहसील के अधिकांश गांवों में साफ सफाई मानो नहीं के बराबर हो रही है। स्थानीय प्रशासन ने जल्द से जल्द इस गंभीर समस्या पर ध्यान देकर इसका निराकरण करने की आवश्यकता है। निरीक्षण के बाद भी कार्रवाई नहीं हुई। उल्लेखनीय है कि पिछले साल ग्राम पंचायत भूमि विकास अधिकारी, स्वास्थ्य अधिकारी और तहसीलदार के पास लिखित शिकायत दर्ज कराई गई थी। इसके बाद ग्राम पंचायत और संबंधित अधिकारियों ने मौके पर जाकर जांच की और खाद मालिक को नोटिस भी जारी किया, लेकिन खाद मालिक ने ग्राम पंचायत के नोटिस को कचरे की टोकरी में डाल दिया और आज भी वह गोबर का खाद वहीं पड़ा है। नतीजा यह है कि अब तक कोई कार्रवाई नहीं हुई। 3 साल से साफ सफाई कामगार थे, उसको निकालकर नए साफ सफाई कामगार रखे हैं। यह मनमानी कारभार प्रभारी कारभार संभाल रहे अधिकारी कर रहे हैं। इन सभी समस्याओं को लेकर कुही नगर पंचायत के निवासियों की मांग है कि 3 साल से जो काम कर रहे थे उन्हीं साफ सफाई कामगारों को काम पर लें और साफ सफाई पर अच्छे से ध्यान दें।